ओम। प्यारे बच्चों, सुप्रभात। तो बच्चों, आप लोग जानते हैं कि हम नैतिक शिक्षा विषय के पाठ नंबर तीन का अध्ययन कर रहे हैं, जो कि आधे से अधिक हम लोगों ने पढ़ लिया है। तो बच्चों, आज बचे हुए शेष पाठ का हम जो है अध्ययन करेंगे और उसे समझेंगे। तो आइए हम प्रारंभ करते हैं। छठे नियम में आर्य समाज का उद्देश्य संसार का उपकार करना घोषित किया गया है। अब जो आर्य समाज का जो छठा नियम है, उसका मुख्य उद्देश्य संसार का उपकार करना, अर्थात संसार में हर प्रकार की मुसीबत के समय खड़े रहना, उनके सहयोग के लिए अपना सहयोग देना। केवल किसी जाति देश या किसी जाति विशेष या देश विशेष का नहीं, संसार में जो भी जिस भी प्रकार की समस्या हो अथवा किसी भी प्रकार का सहयोग करना हो, उसके लिए तैयार रहते हैं, परंतु किसी जाति अथवा किसी देश विशेष के लिए, किसी विशेष व्यक्ति या विशेष जाति देश के लिए नहीं, अपितु सारे संसार के लिए। यह उपकार तभी संभव है जब इस प्रकार की भावना वाले व्यक्ति अपनी और दूसरे सब लोगों की शारीरिक, आत्मिक और सामाजिक उन्नति के लिए प्रयत्न करे। परंतु बच्चों, यह उपकार कौन सा, ये जो सामाजिक उपकार तभी संभव है संसार का जब इस प्रकार की भावना रखने वाले, जब इस प्रकार की जो भावना रखेंगे लोग, किस प्रकार की, उपकार की। तो कैसी भावना? दूसरे लोगों की शारीरिक, उनके शरीर की, आत्मिक, उनके अध्यात्म की, आत्मा की और सामाजिक और समाज की आचार व्यवहार की उन्नति का प्रयत्न करने के लिए। कमजोर व्यक्ति दूसरों का उपकार नहीं कर पाता। जो व्यक्ति स्वयं ही कमजोर होगा वो दूसरों का उपकार भला कैसे कर सकता है। <clears throat> समाज में जो अपना स्तर न बना पाए उसकी कोई बात नहीं सुनी जाती। इस समाज में, इस संसार में जो व्यक्ति अपना स्तर अर्थात अपना लेवल ना बना पाए उसकी कहीं बात नहीं सुनी जाती, ना ही उसकी बात को कोई सुनना पसंद करता है। अतः संसार का उपकार करने के लिए इन तीनों उन्नति द्वारा अपने को उपकार कर सकने योग्य बनाना चाहिए। अतः संसार का उपकार करने के लिए, संसार का सहयोग करने के लिए, संसार में आने वाली विपत्तियों से निपटने के लिए यदि तैयार होना है तो क्या करना है? इन तीनों उन्नतियों द्वारा अपने को उपकार कर सकने योग्य बनाना चाहिए। वो कौन सी उन्नति? शारीरिक उन्नति, आत्मिक उन्नति और सामाजिक उन्नति। इन तीनों उन्नति के द्वारा अपने को श्रेष्ठ और उपकार कर योग्य कर सकने योग्य बनाना हमें चाहिए। इन तीनों में भी पहले शारीरिक, फिर आत्मिक और उसके बाद सामाजिक उन्नति पर बल देना चाहिए। परंतु तीनों उन्नति को तो हमें बनाना चाहिए, परंतु सिस्टम से बनाना चाहिए। जैसे कि पहले शारीरिक, हमारे शरीर की दृढ़ता हो, शरीर हमारा अच्छा हो, हृष्ट पुष्ट हो, आत्मिक और हमारा जो आध्यात्मिक ध्यान हो, हमारा हमारे विचार अच्छे होने चाहिए, और उसके बाद फिर सामाजिक, तब जा कर के हम समाज के लिए जो है उन्नति पर बल दे सकते हैं अथवा समाज में उन्नति करने वाले लोगों का सहयोग कर सकते हैं। स्वयं को उन्नति का साधन बनाओ और समस्त संसार की सेवा करके उन्नति करो। अपने आप को उन्नति करने का एक साधन बनाओ, एक माध्यम बनाओ और क्या करो, समस्त संसार अर्थात संपूर्ण संपूर्ण संसार की सेवा करके वो सबकी उन्नति करो, सबकी मदद करो और सेवा करके सभी का सहयोग करो। तो बच्चों, आज ये पाठ हम यहीं पर संपूर्ण होता है। कल हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे और मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पाठ समझ आया होगा। आप बार बार इस पाठ को समझेंगे, पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। तो इससे आगे हम कल पढ़ेंगे, अभ्यास कार्य हम कल करेंगे। इतने कह करके मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। इति ओम शम।